आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं जयपुर प्रथम, जिन अभ्यर्थियों ने एएनएम प्रशिक्षण सत्र 2022-23 के लिए जयपुर प्रथम हेतु आवेदन किया है, उनकी काउंसलिंग 14 फरवरी 2023 को होने जा रही है। उनके कट ऑफ मार्क्स क्या रहे हैं उसके बारे में इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं, तो वीडियो को अंत तक देखें। यह आपके भविष्य से जुड़ा हुआ है, इसलिए ध्यानपूर्वक वीडियो को देखें। इसमें सबसे पहले आपको अपने मूल दस्तावेज, जो भी आपके सर्टिफिकेट है, उनकी ओरिजिनल कॉपी लेकर काउंसलिंग में उपस्थित होना होगा। इसमें जो सामान्य वर्ग की कट ऑफ मार्क्स है वो रहे हैं तिरानवे पॉइंट छः परसेंट और जन्म तिथि, जिनका जन्म सात एक दो हज़ार पाँच या उससे पहले हुआ है, वही इस काउंसलिंग में भाग लेवें। इसके साथ ही E W S economically weaker section, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग, जिनकी आय आठ लाख से कम है, उनका कट ऑफ मार्क्स रहा है नब्बे पॉइंट दो और इसमें जिनका जन्म बीस नौ दो हज़ार पाँच तक हुआ है वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवें। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी, ओबीसी की कट ऑफ मार्क्स रही है 92.4 परसेंट और जिनका जन्म एक नौ दो हज़ार तीन से पहले हुआ है वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवें। एमबीसी अति पिछड़ा वर्ग, जिसमें कट ऑफ मार्क्स रहे हैं 91.4 परसेंट और जिनका जन्म दस बारह दो हज़ार पाँच या उससे पहले हुआ है वही इस काउंसलिंग में भाग लेवे। इसके साथ ही अनुसूचित जाति की महिला, जिसका प्रतिशत नब्बे पॉइंट आठ रहा है और जिनका जन्म डेट सत्ताईस सात दो हज़ार तीन या उससे पहले है, वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवें। अनुसूचित जनजाति, यदि आप एसटी से बिलोंग करते हो तो आपको 89 परसेंट और जिनकी जन्म डेट चार आठ दो हज़ार चार है या उससे पहले की है वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवें। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए न्यूनतम पाँच वर्ष का कार्य अनुभव पूर्ण करने वाली अभ्यर्थी, जिनका प्रतिशत पचास पॉइंट छियालीस है और जिनका जन्म एक दस उन्नीस सौ चौरासी या उससे पहले हुआ है वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवें। आशा सहयोगिनी, जिन्होंने आशा मॉड्यूल सिक्स और सेवन के चतुर्थ चरण तक का प्रशिक्षण ले लिया है और उसका प्रमाण पत्र उनके पास है और उनके परसेंटेज है पैंसठ और डेट ऑफ बर्थ अठारह बारह उन्नीस सौ नब्बे या उससे पहले की है, वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवें। विकलांग एक पैर से अगर आप विकलांग हैं तो तैंतालीस पॉइंट छः परसेंट और डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह सात उन्नीस सौ चौरानवे से पहले। अन्य श्रेणी की विधवा तलाकशुदा, जिनका प्रतिशत अस्सी पॉइंट चार है और जिनकी डेट ऑफ बर्थ है पाँच सात उन्नीस सौ इक्यानवे या उससे पहले, वो इस प्रशिक्षण में काउंसलिंग हेतु अपनी उपस्थिति प्रदान करें। विभागीय महिला कर्मचारी न्यूनतम पाँच वर्ष का अनुभव, इसमें कोई नहीं आया है, पात्र नहीं है, किसी ने आवेदन ही नहीं किया इसमें। मिलिट्री पैरामेडिकल पुलिस की विधवा पिचहत्तर पॉइंट बीस परसेंट सत्ताईस सात उन्नीस सौ सत्तानवे या उससे पहले का बर्थ है, वही इस प्रशिक्षण में भाग लेवे। उपरोक्त संबंधित अभ्यर्थी जिन्होंने जयपुर जिले में आवेदन किया है, वे दिनांक 14 फरवरी 2023 को प्रातः 10 बजे इस इस कार्यालय के मीटिंग हॉल में काउंसलिंग हेतु अपने मूल दस्तावेजों, आवश्यक प्रमाण पत्रों यथा शैक्षणिक, दसवीं और बारहवीं की मार्कशीट, जन्मतिथि, जाति प्रमाण पत्र, ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र एक वर्ष से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। आर्थिक रूप से जो पिछड़े हैं उनका एक साल से ज़्यादा पुराना प्रमाण पत्र नहीं होना चाहिए। चरित्र प्रमाण पत्र, विकलांगता प्रमाण पत्र तीन वर्ष से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए। मूल निवास प्रमाण पत्र एवं आशा सहयोगिनी के लिए प्रशिक्षण मॉड्यूल सिक्स एवं सेवन के चतुर्थ चरण चतुर्थ चरण तक के प्रमाण पत्र इनकी स्वयं द्वारा सत्यापित छाया प्रतियों सहित उपस्थित होवें। एक एक सेट इनका फोटोकॉपी भी आपके पास होनी चाहिए। यदि कोई अभ्यर्थी उक्त दिनांक को नियत समय पर काउंसलिंग में अपने मूल प्रमाण पत्र दस्तावेज उपलब्ध नहीं कराती है तो उसको काउंसलिंग में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। काउंसलिंग हेतु बुलावा पत्र अलग से भेजे गए हैं, लेकिन किसी कारणवश प्राप्त नहीं होने की स्थिति में इसे ही बुलावा पत्र समझा जावे। काउंसलिंग में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार का यात्रा भत्ता आदि देय नहीं होगा। इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और समय पर अपनी उपस्थिति देनी है। यह आपके भविष्य से जुड़ा हुआ सवाल है। अतः सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने समस्त मूल दस्तावेजों के साथ दस बजकर तीस मिनट पर सीएमएचओ ऑफिस अपनी उपस्थिति प्रस्तुत करनी है, जो है मिनी स्वास्थ्य भवन सेठी कॉलोनी जयपुर। अगर जिन्होंने जयपुर से आवेदन किया है वह यहाँ अपनी उपस्थिति प्रदान करावें। इसी के साथ वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।